तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, अगर आपने कभी Samsung मोबाइल में कोई भी ऐप्स को इंस्टॉल करके रखते हैं तो बार बार वो नोटिफिकेशन देती हैं, चाहे वो ऐप्स को आप यूज़ कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, या फिर बहुत टाइम से रखी है आप यूज़ ही नहीं कर रहे हैं, तो नोटिफिकेशन देती रहती हैं, जिससे आपके मोबाइल की नेट भी ख़त्म होता है, बैटरी भी जाती है और मोबाइल हैक भी होता है, क्योंकि वो बैकग्राउंड में चलता रहता है। तो दोस्तों वहाँ पर आपको एक फीचर मिलता है, या बोल सकते हैं एक Hidden Setting मिलती है, जो कि ऑटोमेटिक वर्क करती है, या चाहे तो आप उसको ऑन भी कर सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट। उसमें आप उन ऐप्स को वहाँ पर डाल सकते हैं Sleeping apps में और Deep sleeping app में। तो दोनों में क्या फ़र्क है, कहाँ ये ऑप्शन मिलता है, कैसे यूज़ करते हैं, तो आज की वीडियो में ये बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं बताने वाला हूँ Sleeping apps के बारे में और Deep sleeping apps के बारे में, दोनों में क्या फ़र्क होता है, कैसे यूज़ करते हैं और कहाँ ये ऑप्शन मिलने वाला है। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैटरी एंड डिवाइस केयर का, आपको दिख रहा होगा। आपको इस ऑप्शन पे जाना है, बैटरी एंड डिवाइस केयर वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर बैटरी वाले ऑप्शन में सबसे ऊपर मिल जाएगा, बैटरी में जाना है। वहाँ जाने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड यूजर्स लिमिट, आपको दिख रहा होगा लास्ट सेकंड ऑप्शन, वहाँ जाना है। वहाँ जैसे ही जाएंगे तो आपको यहाँ पर यह मिल जाएगा Sleeping apps Or Deep sleeping apps. तो दोनों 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 में दोस्तों अंतर क्या होता है और ये कैसे यूज़ करता है। तो सबसे पहले अगर आप देख रहे होंगे यहाँ पर मैंने टिक कर रखा है put unused app to sleep, मतलब कि जो ऐप्स को मैं यूज़ नहीं करूँगा वो ऑटोमेटिक कुछ दिन बाद कुछ दिन बाद ऑटोमेटिक ये Sleeping apps में चली आएगी। Sleeping apps में जाने के बाद होगा क्या, वहाँ पर उन ऐप्स को मतलब वो लिमिटेड चलती हैं, ज़्यादा नहीं चलेंगी, मतलब बैकग्राउंड में हमेशा नहीं चलती रहेंगी, लिमिट्स में चलेंगी। उसके नोटिफिकेशन की आपको बहुत कम कम आएंगे, मतलब ज़्यादा नोटिफिकेशन भी नहीं आएंगे आपको। तो वो होता है स्लीपिंग ऐप। आप जाएंगे जैसे Sleeping apps में आप देखेंगे यहाँ पर लिखा भी हुआ है sleeping apps will run in background only occasionally, मतलब कभी कभार रन करती है बैकग्राउंड में। अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन में भी डिलेड, जो भी उसकी नोटिफिकेशन या कुछ भी अपडेट्स होगा वो लेट आ सकती हैं। तो ये होता है Sleeping apps. यहाँ पर आप चाहें तो अपने हिसाब से ऐप्स को डाल भी सकते हैं। आपको यहाँ पर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ पर like मैं चाहता हूँ कि मुझे ये कोई सी भी ऐप्स है जो मुझे बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, like मैं यहाँ पर मुझे फेसबुक का देखना चाहता हूँ, फेसबुक मुझे बहुत मैसेज कर रहा है, तो मैंने यहाँ पर डाल दिया। अब होगा क्या, इस ऐप्स का आपको कुछ टाइम बाद ही अपडेट मिलेंगे, मतलब जो लेटेस्ट जो अपडेट्स आएंगे इसकी जो नोटिफिकेशन होंगी वो आपको बहुत डिले आएंगी, मतलब बहुत देर से आएंगी, तुरंत नहीं आएंगी। जैसे कि अगर आपको कोई नो, नो मैसेज या आपकी वीडियो पे कोई like या फोटोज़ पे like आएंगे तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन नहीं आएगी, देर से आएगी। और यहाँ पर आप देख रहे हैं जो ऑटोमेटिक ऐड होगा, जो कि सिस्टम के द्वारा ऐड होगा, वहाँ पर लिखा आएगा ऑटोमेटिक एडिट, और जो यूज़र एडिट करेगा जैसे कि मैंने करा है तो वहाँ पर लिखा जाएगा यूज़र एडिट। ये ऑटोमेटिक कैसे ऐड होती है जाके, जैसा कि आपने कुछ ऐप्स को डाउनलोड कर लिया है और वो बैकग्राउंड में बार बार रन भी कर रही है, आप उस ऐप्स को ओपन ही नहीं कर रहे हो, मतलब दिनों तक या महीनों तक आपने उस ऐप को ओपन ही नहीं करा, तो वो ऑटोमेटिक स्लीपिंग ऐप में चली जाती है।
तो ये होता है Sleeping apps. आप हटाना भी चाहें तो हटा भी सकते हैं, आपको क्लिक करना है, जिसको रिमूव करना है आप यहाँ से क्लिक करके उसको रिमूव भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप आपको ईजिली उसको रिमूव भी कर सकते हैं। तो ये हो गया स्लीपिंग ऐप। अब इसके बाद आता है डीप, Deep sleeping app. ये उससे बिल्कुल ही डिफरेंट है। उसमें होता क्या है, जैसा कि नाम है सेम वैसे ही वर्क है। मतलब कि अगर आपने कोई भी ऐप इसमें डाल दी डीप स्लीपिंग ऐप में, तो उसकी तो नोटिफिकेशन आपको आना ही नहीं है, मतलब वो बैकग्राउंड में काम ही नहीं करना। समझ लो कि आपने ताला बंद करके रख दिया है तो वो चलेगी नहीं जब तक आप उसको ओपन नहीं करेंगे। देखेंगे आप यहाँ पर लिखा भी हुआ है, deep sleeping app will never run in the background, they will only work when you open them. जैसा कि मैंने यहाँ पर ही वापस यहाँ प्लस के आइकन पे गया, यहाँ पर मैंने यहाँ पर डाल दिया फेसबुक को। तो यहाँ पर क्या होगा, अब इस फेसबुक को मैंने जैसे यहाँ पर डाला है तो अब अगर कोई मुझे मैसेज, नोटिफिकेशन या कुछ भी फेसबुक के थ्रू आएगा तो आएगा ही नहीं जब तक कि मैं उस ऐप को ओपन करके नहीं देखूंगा, जब तक मुझे पता ही नहीं चलेगा इसमें कोई नोटिफिकेशन आया है या फिर कोई अपडेट आया है। तो ये उसके लिए होता है कि कुछ ऐप्स की आप नहीं चाहते कि आपको फालतू की नोटिफिकेशन आए, जब आप यूज़ करें जब ही आपको पता लगे तो आप उस ऐप्स को यहाँ पर डाल सकते हैं, तो आपको बहुत उससे फ़ायदा होना है, ताकि वो आपकी कोई फालतू की नोटिफिकेशन जो बार बार एडिटेड करती है वो नहीं करेगी। तो यहाँ पर भी सेम होता है, ऑटोमेटिक एडिट वाला काम और यूज़र एडिट वाला काम। ये automatic edit system automatic decide करता है और ऑटोमेटिक डाल देता है, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते। आप प्लस करना चाहें तो आप जितनी भी ऐप्स को यहाँ पर डालना चाहें आप डाल सकते हैं। लाइक ओकेजनली कहीं बाहर गए हुए हैं तो आप कुछ ऐप्स को डालना चाहते हैं आप डाल दीजिए, बाद में उसको रिमूव कर सकते हैं। सेम ऐसा ही स्लीपिंग ऐप और डीप स्लीपिंग ऐप में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको डिलीट करने का भी ऑप्शन मिल जाएगा, आपको डिलीट करना है तो डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये ऐसे वर्क होता है। मेजर डिफरेंस यही है Sleeping apps में और डीप स्लीपिंग ऐप में। स्लीपिंग ऐप में आपको नोटिफिकेशन आ सकती है बट तुरंत नहीं आएगी, कभी भी आ सकती है। और डीप स्लीपिंग ऐप में आपको तो कोई नोटिफिकेशन आना ही नहीं है उस ऐप के बारे में, वो होता है डीप स्लीपिंग ऐप। दोस्तों यही दोनों में मेजर डिफरेंस है। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मैं जल्द से जल्द टेन के तक पहुंच सकूं और उसके बाद और अच्छी अच्छी वीडियोस लाने की कोशिश करूं। मेरे वीडियोस को लोग देख तो रहे हैं, अब मैं देख रहा हूं 98 97% लोग मेरी वीडियो को देखते तो हैं पर उनको Subscribe नहीं कर रहे हैं। दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।